दोस्तो 50-60-55 लाट की आपने तमाम SUVs की रूपी देखे होंगे लेकिन आज आपको चैनल पर लेके आए हैं एक ऐसी गाड़ी का रिव्यू आती इसी प्राइस पर है लेकिन वाइस आप गाड़ी नहीं बहुत एच्छा का साथ टेक्टर टेलर है टाटा की और से आता है सामन डाउन पेमेंट देने पड़ेगी लगवख कितना लोन आपका सेंक्षन हो जाएगा तो जानते इसी के बारे में तो लगवख 55-60 रुपे लगवख आप अच्छा गासा दो-3 लाग तो रुपे और महीने के आप इसमें आसानी से कमा सकते हैं तो आप बात करते हैं सबसे पहले यह चैनल की पहली वीडियो रहेगी जिसमें कि आप इतने बड़े किसी वीकल का रिव्यू देख रहे हैं तो जितना इस गाड़ी के बारे में मेरे को बता है अभी तक मैंने जानना है यह सारा कुछ आपको मैं बता हुआ और टाटा का सबसे पॉपलर जो है यहां पे आप सिगना कैबिन देख रहे हैं जो की फुली एसी है क्योंकि अब जो और में ने कह दिया है बड़े वले ट्रकों में बाइसाब एसी कैबिन होना बहुत जरूरी है बरना जो है पासिंग नहीं होगी तो यह जो है टाटा ने जीच कर दी है सिगना कैबिन तो पहले से अच्छा गासा देखने को मिलेगा तो आप बात करते हैं एक शोरूम बताऊंगा सादा कुछ डीटेल में बताऊंगा सबसे पहले यहां पर आपको मैं बता दूँ यह कौन सा वेरिंट है तो यह जो आपका फ्रेंट में जो यहां पर इसमें एटैच घोडा देखने को मिल है लेकिन बाइसाब तोड़ा सा जो है ड्राइवर वो चिंता में रहेगा रहेगा वो मैं अभी बात करूंगा सबसे पहले सिगना केविन यह आपको जो है पता लगेगा डीटेल में क्या खास है यहां से फ्रेंट से देखते हैं फ्रेंट उपर से स्टाइट करें तो दो स्टाइब दे रखिए हैं पूरा गाइडलायन के लिए यहां पे कुछ ऐसा और बड़ी सी विंड स्क्रीन जो हैसा की बड़ा साइज रहता है गाड़ी का तो इतनी बड़ी विंड स्क्रीन आपको ज़िए काफी हाइट पर दो वाइपर देखने को मिलना इसी में जो है व तो यहां पे यूच किये गए हैं, पूरे proximity mirror जिससे की पूरा safety रहे, क्योंकि कई बार ऐसा होता है, यहां पे cabin उपर है, driver उपर है, कुछ दिखता नहीं है, आगे बाइक बाइक वाले खड़े रहते हैं, तो उसके लिए फ्रेंट में भी mirror प्रॉपर दिया गया है, इसके बा पूरा है, तो यहां पे आपको देखने को मिलेगा, grill कुछ आपकी इस shape में देखने को मिलती है, काफी शांदार सी shape रहती है, जिसमें की आपका honeycomb pattern में आपके इस तरीके से air passing के लिए radiator आसानी से आपको ठेंडा हो जाए, इसके लिए आपको पूरा gapping आपको देखने को मि इसके बाद अगर engine की बात करी जाया, तो engine काफी अच्छा गासा, जो बहुत ही popular जो यहां पे Tata का engine देता है, Cummings का 6.7 liter का engine दिया गया है, power output लगबग 300 horsepower यहां पे रहती है, तीस सो आर्पिम के आसपास पास प्रेडियूस कर देगा, और torque लगबग 1100 NM का यह और यहां से कुछ, यह कुछ थी engine की बात, अब यहां पर जैसी आप यहां पे देखते हैं, तो यहां पर आपका फ्रेंट में जो वंपर है, यह पूरा जो है, यहां पर metal में दिया गया है, इसमें चड़के यहां पर पकड़के ग्रावेंटिल जो हां पर दे रखें, आरा lens है, front में halogen head lamp छोटी सी यहाँ पर violet lamp indicator थोड़ा cording दिया गया है, जो कि ऐसा कुछ यहाँ पर दिख जाए, तो यह सारा कुछ setup halogen में रहेगा, इसके बाद जो है, front में कुछ यहाँ से, नीचे जो है आप आप इसे bumper गया सकते हैं यहाँ पर यूज किया गया है, अब suspension की बात करों, तो पहला बॉड़िक leap spring कुछ यहाँ पर यूज की गया है, जो कि आप देख रहे हैं, काफी जो है, अच्छी खासी थिकनिस के साथ में आपको यहाँ पर देखने को मिल जाते हैं, जो कि आप यह फ्रेंट में देख रहे हैं, और इसमें जो है, फ्रेंट में जो है, यहाँ पर साइट की और आएंगे, तो साइट प्रोफाइल कुछ ऐसी रहती है, साइड में पूरे पैट आपका यहाँ पर इस तरीके से जो है, आप यहाँ पर विंडो ग्लास रहे हैं, क्योंकि एसी वाला कैबिन है, तो वो कैबिन पूरा चिल्ड रहना चाहिए, तो यह वाला आपका जो है, फ्रेंट में यह दो मिर्व पूरे पैक्ड रहेंगे, और यहाला आप इंडाउन अराम से हो जाता है, और जो है, सिंगल लॉग मेकानिसम के साथ में यह आपके जो है, अभी खुला है, इस तरीके से बागी कहीं से भी लॉग करें, पूरा लॉग हो जाएगा, और इस तरीके से भी एसी फेस्टू में आपके जो है, ढोर है जो है यह डो की मिल जा रहे है, प्रोपर रेफलेक्टर टेफ का भी यूज कि के लिए और चड़ने के लिए पूरा केपिन बन जाता है अब यहाँ पे काफी ईजीली आपर अंदर चड़ने के लिए यह पूरा कैबिन बन जाता है अब यहां पर टायर सेक्षन के बात करो MRF का स्टील मसल यहां पे टायर यूज किया गया है जो इसकी प्रोफाइल रहते है तो लगबग आर 20 का प्रोफाइल का टायर रहता है पुराना भी तो पंचर-उंचर कुछ डेमेज-एमेज जो भी हो वो जो है आप फ्रेंट में यूज कर सकते है और टोटल जो इसमें नट आप देख रहें टाटा मोटर फ्लीटेज इंसाइड अब यह है क्या चीज तो यह बाइसा बहुत ही खास चीज है खासकर उनके लिए जो इसके जो है मालिक रहते हैं अब यहां ड्राइवर जो है आप गारी कहां लेके जा रहा है कितना कहां रुग रहा है डीजल किता भर कर सकते हैं आज यहां जाए यहां जाएगी इस रूट पर जहए जाएगी अगर बात करूं अपने जो हैं आपी ट्रैक कर सकते हैं पूरे आप अपनी जो है इस गोड़े को साधी साथ जो है आप पर अगर मैं बात करता हूं अलग-अलग जो है यहां पर वीकल हेल्थ इसकी पूरी मॉनिटर कर सकते हैं कब सर्विस का टाइम क्या आप पर रहेगा डीजल चोरी होने की बहुत दिक्कत रहत तो यह साला कुछ आपके इस फ्लीटैज एप में आपके वाडनिक देखने को मिल जाते हैं तो यह चीज काफी सही करी गई है लेकिन इसके लिए साध आपको सब्सक्रिक्शन आ पर लेना पड़े तो यह फ्लीटैज भी आपका जो है इसमें देखने को मिलेगा अब रियर जाती है बैटरी आपको यहांपर दो मिलेंगी, तो इसके लिए अलग से कट आउट यहांपर दिया गया बाइचांस गाड़ी वाड़ी आप खड़ी करके जा रहे हैं विपाड़ी जहें ए प्रॉपर देखने को मिलेगा और यहांपर जैसा कि सिकना कैबिन को और थोड़ा ज्यादा जो है comfort बनाने के लिए प्रॉपर जो है आपे कोई टाइप suspension यहाँ पे इस तरीके से जो है आप यूच किये गए हैं उस तरब भी जो है आप यूच ही आगया है और साथी साथ आपका जो है पावर स्टेरिंग का पूरा जो mechanism में है इसमें आपका जो है राने का देखने को मिलेगा जो कि यहाँ पर लिखा हुआ है इसके बाद जैसी आप पीछे आते हैं तो जैसा आपका जो है मांट कर सकते हैं तो यह बहुत ही आसान तरीके से जो है निकाला जा सकता है अच्छी खाशी तरीके से यहां पर जो है मांट किया गया है और पीछे जो ट्रेलर को ठाने के लिएन के लिए हालप हाइवा पूरा hydraulic system जो है यहां पर यूच्छ किया पीछे आपका तो आपको पीछे लाइटिंग आसानी से घर जाए तो यहां पर आपका आसानी देगा और यहां पर भी एमरेफ का 295 90 का यहां पर टैर सेक्शन रहता है इसके बाद यहां से उस्पेंचन है वह लगबग जो है आपके जो है साथ जो है आपके लीप स्प्रिंग यूज किये गए काफी अच्छी तिकनेस रहती है डिफरेंशल का साइज आप देख रहे हैं बहुत ही हुज सा जो है आपे देखने को मिल जाता है अब इसके बाद यहां से फ्रेम जो यहां पर देखते ह अब यहां से आपका पूरा पे लूड का पता लगेगा चालीस लार चार सो जो है आपे ़ेजी की पेलोड कैपिसिटी यहां पर देखने को मिल जाती है और साथी साथ जो है आपे जो इसका जी वीड़ो ग्रॉस वीगल वेट वो है 54,000 का 54,000 केजी का जो है ग्रॉस विकल वाला है लगबग लगबग अगर मैं बात करूं 22 फिट के आसपास जो इसकी पूरी लंबाई होगी और साधी साथ जो है अगर चोड़ाएगी बात करूं विप्थ लगबग जो है साड़े 8 फिट की आप देखने को मिल जाती है बाकी हाइट के अगर बात करिया है लगबग 6 बात की एक नहीं डिया नहीं पहिए लगब 1-8 फिट के आसपास जो ही इसा की हाइट रहेगी और यहां से कनकी आपकी ऑलग से यहींड़ और यहां पर इंमनेफेक्शन नहीं क üz जबेगे अधे लगए तरेर यहां यहां पर ह्यां पैस आपके अजाण कोडिया कोड़ाद वो R20 का रहेगा और पीछे जो है आपको बैंजो टाइप साड़े 11 तन का आप एक्सल देखने को मिलेगा और एक चीज और अच्छी लगी हर एक जहां पर भी आपको टायर देखने को मिलने यहां पर प्रॉपर इस तरीके से जो है कवरिंग यूज करी गई है इससे क्या फा कि र्षान करते हैं पूर डिजाइन करा है यहां आपके suspension यह जो है इसमें है एइर suspension दिए गये है बलून आप देख सकते हैं इसका जो की कुछ यहां पर है बलून आपके जो है फ्रेंट में जो है आपे और पीछे आपके जो है दो बलून देखने को मिलेंगे यहां से आप जो है क्लेरिली विजिवल आपके आपके रहेंगे तो एर सस्पेंशन के साथ में यह वाला आपका पर रहेगा इसके बाद पीछे आते हैं तो पीछे भी आपको वही आपके suspension कुछ ऐसे leap spring के साथ में मिलते हैं पीछे जैसा कि load अच्छा रहता है तो पीछे आपके leap spring की आपके numbers बढ़ जाते हैं लगबग लगबग अगर मैं leap spring की बात करूँ यह जो है 10-12 leap spring तो यहाँ पर होनी चीए लगबग 10-11 के आसपास हैं तो यह कुछ suspension में पूरा setup रहेगा और बाकी बाइजांस कभी बाड़ी उठानी हो कुछ इसमें करना हो तो इसके लिए यह प्रॉपल यहाँ पर यूज किये गए हैं इस तरीके से आप इस पर बाड़ी रख सकते हैं और साथी साथ यहाँ से प्रॉपर यहाँ पर नीचे रखने का यह पूरा system आपर दे दिया जाता है तो यह रहता है पीछे और पीछे प्रॉपर जो है तो यह चीज इसमें प्रॉपर दे रखीए है तो आपको कुछ इतना वख पीछेगा पूरा यह आप इस केना चाहिए डाला आपका देखने और सीमें गाया मुत्ट में चstalहाना घंको भाहना है यह आपका काम आता है इसके बाद रियर से आप देखेंगे तो रियर में नौरमर सी आपे हैलोजन वाली यह टेल लैंप्स आपको यूज देखने को मिल जाती हैं बागी यह है कुछ रियर का प्रोफाइल तो रियर में रिफ्लेक्टर टेप रियर की प्रोफर यूज है यह रहता है पुरा एक्स्टीरियर का आप नहीं पर देखा अब यहां से इस तरब चलते हैं तो डीजल टेंक और साथी साथ जो है आपको यूरिया टेंक यह दोनों ही आपको एक साथ जो है देखने को यहां पर मिल जाते हैं इनकी जो कैपसिटी रहती है 356 लीटर की डीज़ टेंक कीologि पॉलिवर में है यह साथ इससाथ इस में आप एक और करभा सकते हैं लगभग जो है उसकी कैपसिटी टी ऑगी 192 लीटर की रहेगी तो पूरा पासिग-बासिग हो घीए हिगा यूरिया जो है इसमें पूरा फिलप होगा तो यहां से आप देखते हैं तो यहां पर आपका पूरा air filter रहेगा एर फिल्टर जो कि घंदर हो जाता है तो चेंज करवाते हैं अतर लोग लेकिन अब चेंज ही करवाना तो आपको काफी अच्छी गासी जो है एफसेंजी भी मिल सकती बाकि इस नौर गल थोड़ा सा उपर रहता है क्योंकि देखो इस टेपर को जो है आपे ट्रेलर को जो है आपे चलाने जो है जालतर धूल मित्ती आली अपर चलता है तो यहां पर इसकी जो है प्लेसिंग काफी अच्छी गसी जो है हाइट पर गरी गई है तो जिस अच्छी एयर इंजिन के अंदर जाएगी उतना अच्छा फ्यूल बढ़न होगा उस तरीके से इसको भी जो है काफी अच्छा कासा डिजाइन किया है टाटाने बाकि अब मैं सबसे जो है जादा जाए जो है अंदर ना जाया जाए असानी से जाया जाया अब चलते हैं इसके इंटीजर में बात करेंगे सारे फीचर्स के इंटीजर के इस सिगना कैविन की अंदर जाते हैं तो सबसे पहले ले देखिए चावी चावी का पूरा जो है गुच्छा रहता लगबग जो है ऐले बड़ा आपका नीचे का डेखने को मिल जाता है, तो वाकरी में आपको थोड़ा राजा वाली फील इसमें आयाती है जैसी आप इसमें बैठते हैं सबसे बह्त करता हूँ क्योंकि यहां से स्टार्ट कर लेते हैं स्टेर्इश देखनी को मिलेंगे इस तरीके से इंग्रेविंंग देखने को मीलेगी, बीछ में TATA का लोगो, और यहां पर जुहें इस तरीके से यैसे कि ये laige white के सारे स्विचिस देखने को मिलेंगे, और बाइसाब ये cruise control के साथ में आ है. यह देखिए, cruise control पूरा पे देखने को मिलेगा, तो बाई साथ बड़े बड़े ट्राकों में भी आप cruise control आने लगा है, तो यह cruise control वारा आपका पूरा सिगना cabin यहां पे देखने को मिलेगा, और देखे, tilt and telescopic दोनों ही adjustment के साथ में यह stading यहां पे दिया गया है, और साधी साथ यहां पे एक बार यहां पे on करता हूं में यहां पे ignition, तो जैसी आप यहां पे on करेंगे, तो कुछ ऐसा यहां पे meter console यहां पे आपको देखने को मिल है, इसके बार यहां पे अगर मैं बात करूँ, आपकी def level कितना है, यह चीज इसमें क्योंकि यहां पे diesel engine है, तो def की पूरी हां पे, quantity हां पे यहां पे दिखाईगे है, साधी साथ यहां फ्यूल का पूरा यहां पे level आपका देखने को मिलेगा, बाकी बाकी बैटरी आपको देखने को मिलेगा, इसके बाद कई सारे controls यहां पे देखने को मिल रहे हैं, तो यहां पर देखिए, AC है जैसे गाड़ी में, dedicated तो यहां पे पूरा AC के vents देखने को मिलते हैं, यहां पर hazard light वाला और load के recording, अलग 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 load यहां पर heavy लेके जा रहे हैं, यहां पर पावर सॉकेट भी यहां पर एक दे रखा है, और यहां पर आप देखते हैं, तो एक बात गिनिशन आफ कर देता हूं, फिर बात करते हैं, gearbox, gearbox की अगर बात करी जाए, तो यहां तो आप देख रहेंगे बहुत सारे gear, जो कि आपने जादर, कारों में यहां पर यह चीज आप नहीं देखी होगी, तो इसमें आपको gearbox काफी अच्छे कासे gear, लगबग 8 gear आप देखने को यहां पर आपको मिल जाते हैं, और इसमें आ आपका अगर बात करीए, क्लेच, क्लेच फ्लोट जो है, लगबग-बग जो है, दो लाग कीलोमीटर पर जो है, इसमें इस गाडी में जो है, आप अपर फिलप आप जो है, करभ़ पाएंगे, ट्रांशमिशन ऑइल, लगबग-लगबग जो है, 11,7,000 किलोमीटर के आसपा जो है geare box का जो है आप को जो है इसमें, जो है, change करना पड़ेगा. 430, जो है, dya के, जो है, आपे clutch के साथ में, ये gearbox देखने को बिसना है. G 1150 आपका जो है, जो है, यहाँ पे इसमें, गेar box रहे गा. तो ये इसका पूरा gearbox का mechanism. आपको यहां पर देखने को मिलता है, उपर आप देखेंगे तो speaker, speakers के जो है, आपर प्रॉपर entertainment के लिए यहां पर चीजे दिये रखी है, यहां पर glove box कुछ रखना हो, यहां पर भी आप रखता हैं कि यह open वाला मिलता है, यहां पर यह close वाला देखने को मिल जाएगा, बाकि code driver में यहां पर आपका जो भी संगिस साथ ही यहां पर बैठता है, वो जो है आप बैठेगा, बाकि यह जो seat है, यह कई सारे तीन adjustment के साथ में आपके देखने को मिलेगी, तो यहां से आप आगे पीछे इसे कर सकते हैं, यहां से आप देखेंगे तो यहां पर दो, आपके आपके आपको मिल जाता है देखने के लिए, बाकि आपके पैडल्स, आपके कुछ ऐसे देखने को मिलेंगे, जो की काफी comfortably, यह तो electronic वाला आपका एक्सलेटर है, और यह ब्रेकिंग का वो भी काफी अच्छा वासा आपके मौंड किया गया, जिससे की ज़्यादा लॉंग पूरा जो है यहाँ पे बैट दे रखा है, जो की अराम से आप जो इसमें लेट सकते हैं, एक अच्छा वासा अच्छा हुट का आदमी तो इसमें आराम से लेट पाएगा, बाकि सिगना कैबिन कुछ ऐसा जो है फीचर लोडेड है, जो की आप यहाँ पे देख रहे हैं, और काफी जो है उचाहियों पे आने पे काफी अच्छा जो है फील होता है, बाकि यह सारे एसी के म्यूजिक विजिक के कंट्रोल यहां से आपको देखने को मिल जाते हैं, तो यह था पूरा जो है सिगना कैबिन, अब चलते हैं बाहर वीडियो को एंड करते हैं, बहुत ब मांगता है, तो उससाब से प्राइस थोड़ा अलग अलग रहती है, तो यहां पर आजकल यह डील्टी काफी जो है अच्छा कासा चल ला है, और जीटीएप में आते तो लग बग लग जो है, मगर मोटा मोटा बात करूं, पचास साड़ रूपर वो थोड़ा आपका सस्ता पड़ेगा, आप में रहती है, वाई साब कितने प्राइस पर यह मिलता है, तो देखो अगर आप फ्रेंड के गोड़े-गोड़े की इतने सेक्शन की बात करते हैं, क्योंकि इतना सेक्शन भी आप लेना चाहें, वो मिल जाता है, लग भग उसकी एक्शोरूम पैंतीस ला यहां पे, इसमें आपको जो यहां पे कैश है, वो लग बग डाउन पेमेंट 12-13-14 लाग तो आपको देना ही पड़ेगा, बाकी लोन आराम से हो जाएगा, बाकी अगर आप 2-3 जो है इस तरीके से गोड़े चला रहे हैं, तो लोन की अगर मैं बात करूं, और 40-50 लाग का अभी वो आसानी से हो जाता है, बाकी exact अगर उत्राखंट, उत्रपुर्च से हलदानी से जहां से भी हैं, पता करना चाहते हैं, ऐसे बड़े बड़े टक्स की प्राइस क्या हिसाब चला है, आप उत्राखंट में रेट तो आपको नीचे नमबर दिये गए हैं, यहां से आ है, टाटा का, फ्लीटेज, इंसाइट टेक्नोजी के साथ में आने वाला, पचपन तीस डॉट एस, टेक्टर टेलर, थोड़ी सी भी जो है, वीडियो इंफॉर्मेटिव लगी हो, थोड़ा सा भी इसके बारे में पता चला हो, लाइक, शियर, गर्मेंट जरूर करके जाए कोई भी सजेशन हो, जरूर बताएं, मिलते हैं और ऐसे नहीं वीडियो के साथ में